नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। महावीर मंदिर की तरफ से Ayodhya भेजे जाएंगे Raghupati laddu के भोग। Ayodhya में भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के भूमि पूजन पर महावीर मंदिर पटना की तरफ से सवा लाख लड्डू का प्रसाद बनाया जाएगा। यह लड्डू Ayodhya में Raghupati laddu के नाम से भेजे जाएंगे। इसके लिए महावीर मंदिर में आज पटना की तरफ से जरूरी सामग्री Ayodhya भेजी जा रही है। Raghupati laddu बनाने के लिए महावीर मंदिर पटना के बीच कुशल कारीगर की अगुवाई में Ayodhya पहुंच चुके हैं। पहले इक्यावन हजार लड्डू बनाकर राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को सौंपा जाएगा। साथ ही आवश्यक होने पर ज्यादा लड्डू बना दिए जाएंगे। देश में बीते 24 घंटे में करीब पचपन हजार नए मामलों की हुई पुष्टि। पिछले 24 घंटे में चौवन हजार सात सौ पैंतीस कोविड नाइन्टीन मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद भारत में प्रभावितों की संख्या 17 लाख के पार पहुंच गई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार अब तक कुल सत्रह लाख पचास हजार सात सौ तेईस कोविड नाइन्टीन से संक्रमित पाए गए हैं, जिसमें से फिलहाल पांच लाख सड़सठ हजार छह सौ छिहत्तर अभी फिलहाल सक्रिय हैं। वहीं ग्यारह लाख पैंतालीस हजार छह सौ उनतीस लोग ठीक होकर घर वापस लौट चुके हैं, जबकि सैंतीस हजार तीन सौ चौंसठ व्यक्तियों की जान जा चुकी है। यह भी बताया गया है कि पिछले 24 घंटे में कुल इक्यावन हजार दो सौ पचपन लोग अस्पताल से छूट चुके हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार भारत में जान गंवाने वालों की दर दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत बनी हुई है। कुल मिलाकर एक करोड़ अंठानवे लाख इक्कीस हजार आठ सौ इकतीस नमूनों का परीक्षण किया जा चुका है। वहीं पिछले 24 घंटे में चार लाख तिरसठ हजार एक सौ बहत्तर का परीक्षण किया गया है। बिहार की सड़कों को जल्द ही बनाया जाएगा NABARD. बिहार में सड़कों की स्थिति को सुधारने के लिए राज्य सरकार राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से कर्ज लेने वाली है और इन संस्थाओं से कर्ज लेने का कम ब्याज देना होता है, जिसके तहत पथ निर्माण विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर ली है। बिहार की जरूरत के अनुसार सड़क बनाने को कर्ज लिया जा रहा है। यह फैसला सुनाया गया है ताकि जल्द ही इसको लेकर औपचारिक निर्णय भी जारी किया जा सके। मिली जानकारी के अनुसार पटना से मोहल्ले के बीच लगभग 9 किलोमीटर एलिवेटेड रोड बनाया जाने वाला है। राज्य सरकार से अपने संसाधनों से बनाए जाने का निर्णय लिया है। इसके लिए जायका भी कर दिया गया है। पिछले कुछ सालों में भी NABARD आरआईडीएफ से पैसा लेकर कई सड़कों का निर्माण करवाया गया है। Gyan bhawan में 4 घंटे के लिए होगी बिहार विधानसभा की बैठक। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर आयोजित होने वाले मानसून सत्र की बैठक को 3 दिन से घटाकर 1 दिन कर दिया गया है, जिसके बाद 3 अगस्त को होने वाली इस बैठक को सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर के Gyan bhawan में 4 घंटे चलाया जाएगा। 11 बजे से सदन लगेगी और 1 बजे से 2 बजे तक के भोजन अवकाश रहेगा, जिसकी दूसरी पाली 2 बजे से 4 बजे तक संचालित होगी। बैठक में पूर्व में प्रस्तावित 4 दिवसीय मानसून सत्र की कटौती पर सर्वदलीय बैठक में बनी आम राय पर भी सदन की मुहर लगवाई जाएगी। बिहार विधानसभा सचिवालय ने 3 अगस्त को होने वाली सदन की बैठक का शेड्यूल तैयार कर दिया है। हालांकि इस सत्र के दौरान कोई भी सवाल जवाब नहीं किए जाएंगे। शिक्षकों के नियोजन के लिए बिहार में बनाई जाएगी मेधा सूची। कक्षा 1 से 5 तक के लिए तिरसठ हजार नौ सौ इक्यावन शिक्षक नियोजन के लिए भी अभ्यर्थियों की मेधा सूची तैयार करने का फैसला सुनाया गया है। शिक्षा विभाग मेधा सूची तैयार करने का प्रयास कर रही है। चयनित अभ्यर्थी को नियोजन पत्र हाईकोर्ट के आदेश के बाद दे दिया जाएगा। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि कक्षा 5 तक के लिए डीएलएड और बीएड प्रशिक्षित अभ्यर्थियों की मेधा सूची अलग अलग बनाई जाएगी। नियोजन इकाई स्तर पर मेधा सूची तैयार किया जाएगा। इससे नियोजन पत्र जल्द देने में आसानी होगी। आज Nigamananda Saraswati का है जन्मदिन। Nigamananda Saraswati का जन्म 2 अगस्त सत्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। निगमानंद को गंगा पुत्र के नाम से भी जाना जाता है। Nigamananda Saraswati का नाम 19 फरवरी 2011 में सुर्खियों में सुनाई देने लगा था, जब उन्होंने गंगा नदी को प्रदूषण से बचाने के लिए खाने पीने का त्याग कर दिया था। इतना ही नहीं, उन्होंने गंगा नदी के आसपास करवाए जा रहे काम के खिलाफ भी विरोध प्रकट किया था। Nigamananda Saraswati का जन्म दरभंगा जिले में हुआ था और उन्होंने गंगा नदी के लिए जारी विरोध के दौरान ही दुनिया को अलविदा कह दिया था। मिली जानकारी के अनुसार Nigamananda Saraswati ने अपने विरोध के 115वें दिन दुनिया को अलविदा कह दिया था। हालांकि निगमानंद उन्नीस सौ सत्तानवे में ही गंगा नदी में बढ़ रहे प्रदूषण को लेकर अपनी आवाज उठानी शुरू कर दी थी। स्वामी Nigamananda Saraswati मूल रूप से एक रिसर्चर थे और वैदिक लिटरेचर के स्कॉलर भी थे। Sushant Singh Rajput मामले में घर के स्वीपर ने खोले कई राज। Sushant Singh Rajput के पिता के सामने आने के बाद कई सारे राज खुलकर सामने आ रहे हैं, जिसके बाद अब Sushant Singh Rajput मामले में उनके स्वीपर द्वारा दिए गए बयान से कई बातों का खुलासा हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले को सुलझाने पहुंची पटना पुलिस की एसआईटी शनिवार को सुशांत के घर पहुंची थी। वहां घर पर स्वीपर से भी पूछताछ की गई है, जहां उसने बताया है कि रिया मैडम की इजाजत के बिना कोई भी घर में नहीं आ जा सकता था। मैडम ही तय करती थी कि सुशांत के कमरे को साफ करना है या नहीं। खासकर सुशांत के कमरे में किसी बाहरी कर्मी को जाने नहीं दिया जाता था। एक समय ऐसा आया जब वो अपने ही कर्मियों से नहीं मिल पाते थे। वहीं बिहार के DGP Gupteshwar Pandey ने भी Sushant Singh Rajput के मामले में साफ तौर पर कहा है कि फिल्म अभिनेता Sushant Singh Rajput के मामले का पूरा सच बिहार पुलिस सामने लेकर आएगी। विधानसभा चुनाव की तैयारी हुई तेज। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच राज्य के विभिन्न विभागों में संविदा पर बहाल किए गए कर्मियों की भी ड्यूटी लगाने की तैयारी की जा रही है। निर्वाचन विभाग ने सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी संविदा पर नियुक्त कर्मियों का ब्यौरा उपलब्ध कराने के लिए कहा है। बिहार विधानसभा चुनाव आयोग ने मतदान केंद्रों की संख्या भी बढ़ा दी है। लगभग चौंतीस हजार मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिसके बाद की संख्या एक लाख छह हजार हो गई है। इतना ही नहीं, मतदान केंद्रों की संख्या बढ़ने के बाद एक लाख अस्सी हजार मतदान कर्मियों की जरूरत होगी, जिसको ध्यान में रखकर तैयारी लगातार की जा रही है। निर्वाचन विभाग में निर्वाचित पदाधिकारियों से साफ तौर पर कह दिया गया है कि संविदा पर नियुक्ति कर्मियों के विभाग का नाम, संविदा नियोजित कर्मी की श्रेणी, पदनाम, पे स्केल के साथ कितने पुरुष और महिला कर्मी हैं, उनकी डिटेल जल्द से जल्द निर्वाचन आयोग को भेज दिया जाए। बिहार में अक्टूबर और नवंबर के बीच विधानसभा चुनाव करवाए जाने की योजना बनाई जा रही है। सुपर थर्टी के संस्थापक Anand Kumar ने शिक्षकों को प्रशिक्षण देने की कही बात। शिक्षा व्यवस्था में बदलाव होने के बाद कई सारी चुनौतियां सामने आकर खड़ी हो गई है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के शिक्षा नीति में किए गए बदलाव को प्रशंसनीय कदम माना जा रहा है, लेकिन इसके बाद सरकार के सामने नई चुनौतियां आकर खड़ी हो गई है। नई नीतियों को लागू करने के लिए सरकार को कई सारे मोर्चे पर अपने आप को साबित करना होगा। सुपर थर्टी के संस्थापक Anand Kumar ने कहा है कि पढ़ाई के माध्यम चाहे ऑफलाइन हो या कोविड नाइन्टीन के माहौल में ऑनलाइन हो, अच्छे शिक्षक की जरूरत हमेशा रहती है। अगर पांचवी कक्षा तक की पढ़ाई क्षेत्रीय भाषाओं में करवाए जाने पर विचार किया जा रहा है। ग्रामीणों को फायदा होगा। क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाने का अनुभव बहुत ही कम शिक्षकों को होता है। ऐसे में शिक्षकों के बड़े समूह को प्रशिक्षित करना अनिवार्य होगा। बिहार में उद्योग को मिलेगी पंद्रह दिनों में बड़ी तकनीकी मदद। बिहार में के निवेश आयुक्त सह बियाडा के प्रबंध निदेशक आर एस श्रीवास्तव ने बताया है कि अगले पंद्रह दिन में राज्य की नई तकनीकी आधारभूत संरचना ली जानी है। इसके लिए कैबिनेट की मंजूरी मिलते ही इस नीति का मसौदा तैयार किया जाएगा। यानी कि अगले पंद्रह दिनों में बिहार में उद्योग की बड़ी तकनीकी मदद मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। प्रबंध निदेशक की तरफ से जारी किए गए बयान के अनुसार इस नीति को फिलहाल उद्योग और व्यवसाय संगठनों के पास राय शुमारी के लिए भेजा जाएगा। उन्होंने आगे कहा है कि पूरी दुनिया की तरह बिहार के सामने भी कई चुनौतियां हैं, मगर अपार संभावनाएं भी मौजूद है। कृषि क्षेत्र में राज्य बहुत उन्नत कर रहा है। कच्चे माल की प्रचुरता है। बीते सालों में सर्वाधिक निवेश खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में आया है। बिहार के युवा तकनीक के मामले में किसी भी रूप में बेंगलुरु या दूसरे स्थान से कम नहीं है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने वीडियो कॉल के जरिए मरीजों को सलाह देने का जारी किया आदेश। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने वीडियो कॉल के माध्यम से मरीजों को सलाह देने का आदेश जारी किया है, जिसके तहत आईपीआरडी सचिव अनुपम कुमार ने बताया है कि राज्य में कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की संख्या को देखते हुए डॉक्टर वीडियो कॉल के जरिए सलाह देंगे। स्वास्थ्य विभाग के मोबाइल के जरिए व्यवस्था करवाई जाएगी। कोविड नाइन्टीन की चेन को तोड़ने के लिए ज्यादा से ज्यादा sample testing, high risk contact tracing, साथ ही साथ मरीजों को बेहतर चिकित्सा ट्रीटमेंट के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने मरीजों को हर संभव चिकित्सीय सुविधा देने का निर्देश भी जारी किया है। DGP Gupteshwar Pandey ने मुंबई पुलिस की तरफ से सहयोग नहीं करने की कही बात। Sushant Singh Rajput के मामले में बिहार पुलिस लगातार मुंबई में पूरे मामले की तहकीकात कर रही है। हालांकि बार बार मुंबई पुलिस की तरफ से बिहार पुलिस का सहयोग नहीं करने की बात कही जा रही है। वहीं DGP Gupteshwar Pandey ने यह भी कहा है कि मुंबई पुलिस इस मामले में सहयोग नहीं कर रही है। उन्होंने ना तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमें सौंपी है, ना ही सीसीटीवी फुटेज और ना ही कोई सूचना दे रहे हैं जो अब तक जांच के दौरान सामने आई है। DGP Gupteshwar Pandey ने कहा कि सुशांत के मामले में लगातार नई बातों का खुलासा हो रहा है, मगर मुंबई पुलिस सहयोग नहीं कर रही है। DGP Gupteshwar Pandey ने कहा कि इस मामले की सच्चाई जल्द से जल्द सामने आनी चाहिए। बिहार में इकतीस अगस्त तक सभी शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का जारी किया गया आदेश। कोविड 19 के इस माहौल के बीच बिहार में एक बार फिर से 16 अगस्त तक लॉकडाउन को लागू किया गया है। वहीं शिक्षण संस्थान को लेकर जारी किए गए नई गाइडलाइन के अनुसार इकतीस अगस्त तक सभी शिक्षण संस्थान को बंद रखने का आदेश जारी किया गया है। ऐसे में नई गाइडलाइन के अनुसार कई शैक्षणिक संस्थानों के नामांकन प्रक्रिया में भी बदलाव आ सकता है। पाटलिपुत्र और पटना विश्वविद्यालय दोनों में नामांकन प्रक्रिया जारी है और दोनों में स्नातक स्तर के लिए आवेदन की अंतिम तारीख चौदह अगस्त निर्धारित कर दी गई है। वहीं आगे की प्रक्रिया किस तरीके से करवाई जाएगी, फिलहाल इसको लेकर कोई सूचना जारी नहीं की गई है। मिली जानकारी के अनुसार बिहार के लगभग सभी विश्वविद्यालयों में नामांकन की तारीख में बदलाव कर दिया गया है। हालांकि अलग अलग त्योहारों के कारण संस्थानों के कार्यालय को चार अगस्त से खोलने का फैसला सुनाया गया है, जिसमें सिर्फ पचास फीसदी ही कर्मियों को कार्यालय में आने की अनुमति दी गई है। पटना में बनाए गए दस बफर जोन। बिहार में कोविड 19 के बेकाबू हो चुके माहौल ने सबकी परेशानी बढ़ा रखी है। हालांकि राजधानी पटना में हालात सबसे ज्यादा खराब है। राजधानी पटना में हर दिन सौ से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए पटना जिले के चार अनुमंडल ने सत्ताईस कंटेनमेंट जोन को मिलाकर दस बफर जोन बना दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप अब राजधानी पटना में सदर अनुमंडल इलाके के राजीव नगर रोड नंबर एक से चौबीस तक की छोटी बड़ी गली को बफर जोन बनाया गया है। कंकड़बाग इलाके में शिवाजी पार्क से लेकर पोस्टल पार्क तक बफर जोन बना दिया गया है। दानापुर अनुमंडल क्षेत्र में गोला रोड को बफर जोन बना दिया गया है। पटना सिटी अनुमंडल क्षेत्र के सुल्तानगंज इलाके में एक बफर जोन बनाया गया है। ट्रांसपोर्ट नगर इलाके में एक और खाजेकला इलाके में एक बफर जोन बना दिया गया है। इसके साथ ही बाढ़ अनुमंडल इलाके में मोकामा में दो और बख्तियारपुर में दो बफर जोन बनाए गए हैं। ब्रेटली ने सचिन तेंदुलकर को लेकर कही अहम बात। ऑस्ट्रेलियाई टीम के शानदार गेंदबाज ब्रेटली ने हाल ही में मीडिया हाउस से खास बातचीत के दौरान माना है कि वो सचिन तेंदुलकर के साथ खेले गए हर मुकाबले को लेकर बेहद उत्साहित होते हैं। ली ने कहा है कि वनडे क्रिकेट में मेरा रिकॉर्ड टेस्ट क्रिकेट से बेहतर है, वो इसलिए क्योंकि मुझे वनडे क्रिकेट में ज्यादा खेलने का मौका मिला है। जब भी मैं अपने पीक पर था तब 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बॉलिंग कर रहा था। मुझे याद है कि सचिन तेंदुलकर को गेंदबाजी करने का मौका मुझे वाकई रोमांचित कर देता था। ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज ने कहा कि सचिन तेंदुलकर को गेंदबाजी करने से पहले मैं यह सुनिश्चित करना चाहता था कि मैं अपना सर्वश्रेष्ठ गेंद फेंकूं और अगर आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के सामने खेलते हैं तो आपको भी अपना सर्वश्रेष्ठ देना होता है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले में मुंबई पुलिस की तरफ से सहयोग नहीं करना क्या दर्शा रहा है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की अब तक की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।